कुशेश्वर स्थान विधानसभा पर मची घमासान बिहार की राजनीति में एक नई दृष्टिकोण सेट कर रही है। Chirag Paswan का कहना था कि जो सच्चिदानंद पासवान हैं, समता पार्टी के जो वहां पर कैंडिडेट खड़े हुए हैं, वह अब हमारे पक्ष में आ गए हैं। मगर कुछ ही घंटे बाद इस बयान को खंडित करते हुए नजर आए सच्चिदानंद पासवान। उनका कहना था कि हम चुनाव लड़ रहे हैं और हाँ, हमारा मिलना Chirag Paswan से हुआ था, मगर वैसी कोई बात नहीं है, हम चुनाव के मैदान में हैं। वैसे चिराग की पार्टी से अंजू देवी हैं वहाँ पे Kusheshwar Asthan पे। यह भी माना जा रहा है कि तारापुर से ज़्यादा हॉट सीट Kusheshwar Asthan है, क्योंकि वहाँ पर तेज प्रताप यादव ने कांग्रेस को समर्थन कर दिए हैं, जो वहाँ पर अतिरेक कुमार खड़े हैं। वहीं जदयू के कैंडिडेट भी जोर शोर से लगे हुए हैं। वहाँ पर संजय झा के प्रभुत्व वाले सीट में से एक माना जाता है, जो बिहार सरकार में मंत्री हैं। तो अब ये बातें और भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि वहाँ पर कई लोगों का साख लगा हुआ है और वहीं देखेंगे कि दो दिनों में कन्हैया कुमार का भी आगमन हो हो जाएगा। वहीं जिस प्रकार से Chirag Paswan की पार्टी ने दावा किया था, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पार्टी ने, कि सच्चिदानंद पासवान अब हमें समर्थन करते हुए नजर आएंगे जो समता पार्टी के तरफ से खड़े हुए थे। मगर जिस प्रकार से सच्चिदानंद पासवान ने कह सकते हैं कि अपना बयान बताया, उसके बाद से ये बातें साफ हो गई कि Chirag Paswan की तरफ से ये बातें कितनी मजबूती से कही गई थी, क्योंकि जो कैंडिडेट हैं जब वही इस बात से इनकार कर रहे हैं कि नहीं हम तो खुद मैदान में हैं, हमने समर्थन कहाँ दिया है, तो यह बातें समझी जा सकती है कि जिस प्रकार से Chirag Paswan और सच्चिदानंद पासवान में क्या कुछ बातें हुई थी, मिलने की बातें सच्चिदानंद पासवान ने भी स्वीकारी है। क्या वहाँ पर मिल करके बातें हुई या फिर बाद में मुकर गए, ऐसे कई सवाल छोड़ जाते हैं। मगर जब बयान यह आ चुका है कि हम मैदान में हैं Kusheshwar Asthan के विधानसभा में, तो ये भी बातें साफ हो जाती है कि जब वहाँ पर उम्मीदवार अपनी ही दावेदारी कर रहे हैं तो फिर किसी और की बयान की वहाँ पर महत्व कम रह जाती है या नहीं रह जाती है। अब देखना यह होगा कि क्या कुछ होता है। मगर जिस प्रकार से यह जो बयान आया है और सच्चिदानंद पासवान का, तो कहीं ना कहीं राजनीतिक सियासी गलियारे में Chirag Paswan के लिए एक कह सकते हैं कि उन वो जो उनके दावे थे वह दावे को सीधे सीधे खंडित करते हुए नजर आए सच्चिदानंद पासवान। तो अब यह देखना यह है कि कितने कोण में यह बन जाएंगे वहाँ पर Kusheshwar Asthan में, क्योंकि तेज प्रताप यादव ने जिस प्रकार से कांग्रेस के कैंडिडेट को पक्ष लिए हैं और वहाँ पर प्रचार में जुट गए हैं तेज प्रताप और उनकी छात्र जनशक्ति परिषद, तो यह समझा जा सकता है कि आरजेडी को नुकसान होना तय है और Kusheshwar Asthan तारापुर के अपेक्षित तारापुर पर भी हम बात करेंगे, मगर अभी फिलहाल जो खबरें थी वह Kusheshwar Asthan की थी। एक बड़ा खेल करते करते एक और खेल हो गया, खेल में ही खेल हो गया यह कहा जा सकता है। तो बिहार की तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स के साथ लगे रहिए। इसके बाद हम बात करेंगे भारत और पाकिस्तान के वर्ल्ड कप में जो टी ट्वेंटी मैच हो रहा है उसके बारे में कि आखिर रोक की बातें उठ रही है और भी दर्शक भी दो भागों में बट गए हैं, उन तमाम बातों पर हम बात करेंगे। अभी के लिए फिलहाल इतना ही कहेंगे। आप बने रहिए Jhakas Bharat के साथ। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।